बाउजन समाज की हर ख़बर पाने के लिए सब्सक्राइब करें बेटगाइड पीपल्स वोईस और पहला आइकन दबाए बाउजन समाज की लिए वो क्या सोच सकती है किसकी सरकार बनेगी कोन यहां पर सरकार जीत रही है कोन हार रहा है इस पर हम चर्चा करते हैं विस्ताव से और आपको एकजिप पॉल बताने की कोशिश करते हैं कि कितनी सीटें आसान इसे कोन सी पार्टी जीत सकती है तो दर असल आपको वता दें कि यहां पर छेतरी दलों का दबदबार हैगा जारकंड एक एत्मात्र ऐसा स्टेट माना जाता रहा है जहां पर निर्दले विदायक ने भी मुख्यमंत्री कुजपद की पुर्शी समाली है आपको वता दें कि जारकंड पिसले लगातार अप में एक चीज खास दोर से देखी गई है कि इन बार के चुनाओं के अंदर महराश्टर और हर्याना के अंदर चुन नतीजे आएं उन नतीजों के आने के बाद यहां पर कॉंग्रेस पार्टी ने गट बंदन किया चारकंड मुक्ति मोर्चा यानि एमन सोरेंड शिबू सोर करती हैं हैं चारकंड के वो भी इस चुनाओं में पूरी तरिके से अपने बेटे के साथ शक्र यह नजर आ रहे थे होज़़े आजसूैपी बीजे पी से अलग वर चुनाओं ये लड़ी किस पार्टी को कितनी इफिए कटें मिल सकती हैं यह समाषओ धैन सी बातल किसमाज और आजच्चू पार्टी गरवंदन की सरकार है और एक बार ये फिर साफ है कि यहां पर जो रगवरदास की सरकार है यानि बीजएप की सरकार है वो पुंड्र श्पष्ड बहुमत के साथ नहीं आएगी तो इससे एक चीज़ साफ हो जाती है कि बीजेप य 내가 six goats त्या और पूरी उमीद है क्योंकि एक तो लडबंदन के साथ चुनाव लड़ रही है दूसरी इस बार जो बीजेपी के खिलाब माहोल बना है जारकंड महारास्टर में वह भी काफी ज्यादा मैत्वपूर्ण है इसके लाव आपको उता दें कि जो कुल मिलाकर हम सिच्वेशन की कोशिश करें तो मार्क चारकंड और हर्याना के अंदर जो कुछ अभी हुआ है उचसे ये कह नहीं सकते कि आखिर किसकी सरकार बनेगी क्योंकि बीजेपी कोंग्रेस ने अपने विरोधी से विरोधी पार्टियों के साथ मिलाकर सरकारे बनाई हैं तो ये सरकार और शवेश्टबहुमत की सरकार किसी के नहीं बनेगी ये हम आपको इसाप तरिके से कह रहे हैं इसमस्ट मुमत की सरकार बंती नजर नहीं आ रही है, आज कल कॉंग्रेस ये बीजेपी घडबंदन कर ले तो भी कुछ का नहीं जा सकता, क्योंकि माराश्टन में सिव चना और कॉंग्रेस का घडबंदन बीजेपी कॉंग्रेस जैसा ही है, इसके लाँ आपको वता दें कि य इलाका है, वो काफी जादे भाली बाता अधराज में, वहीं बात करें बहुजन समाज पार्टी की, तो बहुजन समाज पार्टी के लिया जासे, अगर हम इसे देखने की खोशिश करें, तो एक या दो शीटों के उपर अच्छी खासे प्रदिशन है, करीब पांच ये जो सीटे हैं, उन सीटों के और बहुजन समाज पार्टी अपने अच्छे कासे वोट निकाल कर आएगी, लेकिन सीट जीतने की स्थिति में केवल मातर एक या दो सीटों को देखा जा सकता है, जिसके अंदर उनकी पिछली जो सीट थी, पलामू, हुसेनाबाद, वो सीट भी आ